जैसे आप सब जानते हैं कि मुल्क भर से और बहुत सारे लोग जो स्टेलिट थे पिछले दो महीने से आप प्रसेश शुरू हुआ है उनके घर आने का बुट सेभा से लोग वापस आ रहे हैं मरे पास बंदर देस से उसके बार फ्रइट से चाहिन इसके बार और फ्लाइट से जूल है ट्रेयं वहों को स्टेंसिंज में आरा है और में वो पार्टिस्पेट करें और अधेर करें इस बैकड्रोप में यह ज़रूरी है कि बहार से जो भी लोग आ रहे हैं तो 100% करने के लिए और हमारी पॉपलेशन को सेफगाड करने के लिए कि 100% लोग रिपोर्ट करें उनकी टेस्टिंग और हमारे पस कोई भी ऐसा केस ना हो कि जो अन्नॉइंग ली कम्यूनिटी में मिक्स और उसके वज़ाद से इसलिए मैं सबसे अपील करना चाहूंगा कि जो भी कि लोग बाहर से आ रहे हैं रिलीजिसली यह प्रोसेस फालो करें और किसी भी केस में यह स्केप ना हो इसके साथ-साथ बहुत सारे सवालात लोगों के क्वारंटिन फेसिलिटीज को भी लेके रहते हैं मुझे बड़ी खुशी है यह बताते हुए कि लग बग दो महीने से करेंवे लोगों को अपने कोर्णिन फेसिलिटी में यहां पर रख रहे हैं से देहल में बहतरीन फेसिलिटी हमारे पस उल्र इडिय अधील ती हमेरे यहां के करियेट कि और रिसेट्ले होसबोर्ट सम skills हैं कम्यूनिटी हौल लीए तो अपनी तरसे हमारी पूरी कोशिश अ आप बहतरीन से बहतरीन फसिल्टी पे दें तो घर का जो कमफर्ट है वो शायद नहीं मिलता है वो बेशक मिसिंग रहेगा लेकर कुछी दिनों की बात है जैसे आपका जो टेस्स दो तीन दिन में कम्प्रीट प्रोसेस हो जाती है दो दिन से तीन दिन अब लग रहे हैं क्योंकि नंबर्स बहुत ज़दा हैं तो हमारे साथ कॉपरेट करें हैं क्वारिंटेंट फसिलिटिस हमने जो क्रियेट की हैं ल लोग आएंगे लेकिन काफी ज़्यादा नंबर है अपने शुरुआत में तब भी हम यह डिस्केशन करते थे कि नंबर आफ स्कुडेंट जो है वो भी इससे ज़्यादा होगा जो ओवराल सर्कुलेशन में था तो अब देखें कि काल शाम तक बारा सारी काल शाम तक पचा का लिकेश है वो करने की बसीज का है बाहर जो लोग स्टेंडिड है कि बंगलेशे फ्लाइट आई हैं उसके बाद हमारे पास कजाकरस्तान के विस्तान मसकेट से लोगों की रिक्वेस्ट आई हैं काफी लोग वह स्टेंडिड हैं उनका हम टेक अप कर रहे हैं तो जो भी या कम्यूनिकेशन हमारे पास आ रहा है उसको भी हम टेक अप कर रहे हैं साथ ही साथ जो रेगुलेटिड रिटर्न है वो भी हो रहा है तो इसके अलावाद बहुत सारे लोग बाहर के जो वर्तिंग क्लास से यहां फसा है उसके बाहरे में अर्मिस्ट्रिशन चाप कर रहे इसी तरह हमने कंसर्ण स्टेट्स यूपी बिहार मद्यप्रदेश पंजाब जहां से लोग आते हैं उनको हमने कम्यूनिकेट किया है और जैसे ही में वहां से क्लेमिस मिलता है जब उनका इनका रहमिट वहां हो जाता है डेफिनिट्ली इनको बिज़ा जाएगा इसके साथ साथ वर्कफोर्स में बहुत सार ये लोग इनकी शमुलियत रहती हैं तो हमारे कुछ प्रोजेक्ट जो नहीं शुरू हो और हैं डेफिनिट्ली उसके लिए लोग स्टेबैक करेंगे इसके लावा बाकी लोग यहां पर जो कहीं में रिलिजियस विजिट पर या आदर्वा कर जा रहा है तो क्या कोई सिस्टम है कि जो लोग सीधे इस सिर्नगर पहुंच जाएं ताकि उनका कॉरंटेन यहां मनेश करेंगे देखिए क्योंके सिर्नगर में मैंने पहले कहा कि जो बेहतरी फैसिलिटी वारे पास अवेलेबल थी वहांने रेडी करके अवेलेबल रख अगर एक गाड़ी में डिफरेंट डिस्टिक के लोग आएंगे तो थोड़ा चांस रहता है स्किप होने का तो वहां से उन्होंने प्रसीजर रखाया कि डिस्टिक वाइज वो लॉट बहेज रहे हैं तो वहां पर उनको गाड़ियां वारे शेफल करनी पड़ती है उसकी जैसे लोगों का कंसर्ण है कुछ को भी लेकर कंसर्ण था लेकर लाइज ली नंबर भी बहुत ज्यादा दौन डिस्टिक में है पचास जार जैसे एक हफते में ही उन्होंने डील किया है तो हमारी कोशिश यही रहती है कि जैसे आगवी उदंपूर में जो ट्रेन में हमार लग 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 दो सो लोग हैं तो हमने कॉडिनिट किया है उदंपूर एडमिस्टेशन ने बहतरीन महां काम किया है कि अलग लग डिस्टिक वाइज में बसी जब अवेलिबल करके दी है तो यही हमारी कोशिश है कि लोग जो पॉइंचते हैं उदंपूर में कठुआ है ल लेकिन जैसे हम नंबर जेकने के इंफलक्स बहुत ज़्यदा बढ़ रहा है और जैसे मैंने का कि टेस्टिंग भी दो तीन दिन साइकल लग रहा है टेस्ट रबोर्स आने का तो हमें एक इस नंबर के लिए तियार रहने के ज़रूरत है पत्रह हजार बीस ज़र भी उसे त अभी तीन फोर्टनाइट से लग डाउन चल रहा है और उमेद है कि शायद एक फोर्टनाइट और जाए लेकिन आप वापस जिंदगी की तरफ कब आजाएंगे और कैसी देखें लॉक्ड़न जो है टेंपरेरी है यह शायद कुछ चीजों के लिए था कि इस लॉक्ड़न जो यह पैंडमिक है या जो यह वाइरस का स्प्रेड है यह रियालिटी है हमारी लाइफ की कि यह एक या दो हफते के लॉक्ड़न से या एक फोर्टनाइट से जाने वाला नहीं है इसमें हमें लोगों को त्यार करने के जरूरत है इसके साथ जिंदर रहने की इसके इसको कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेंड करने की अपनी पर्सनल हाइजीन पब्लिक प्लेसिज के हमारा बिहेविर क्या होना चाहिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मोड कैसे चेंज होंगे तो वह सारा जो लाइफ स्टैल है वह चेंज करने की जरूरत है जो लॉक्ड़न है वो जो डाइनमिक एक सिट्विशन है कि हमें कॉल लेनी पड़ेगी 20 मेरी तक हमने और इडिस अगर में रखा कि आगे कितना एक्सेंट किया जाए डिपेंट करेगा हमरे पस रैट जोन कितने हैं नंबर आफ किसी कितने हैं आप जो इन फ्लक्स बाहर से आप देखें कि आज ए कम्यूनिटी में मिक्सिंग का कोई रिस्पांस ना कोई चांस ना रहे आप देखें कि पिछले दो मेहिने जिस किसम का कम्यूनिटी पार्टिस्पेशन यहां रहा है या राउंड दा क्लॉक जो आफिशल्स या जो भी लोग इसमें प्लॉसेस में इंवाल थे डॉक्टर्स के बाद ही कम्यूनिटी में मिक्स होने दें कुछ हलके से चांस इसे नज़र में आते हैं कि लोग अगर चार आ रहे हैं दो स्किप करने की भी इसमें कोशिश करते हैं हुमन लिमिट से हर एक चीज़ की लोग पूछते हैं कि जब यह स्किप हुए तो आप कहां थे तो मैं कि बाद दूराता हों कि हम हारे चीज़ को एंफोर्समिंट में डाले हमारी एक वोलिंटरी रिस्पॉंसिबिलीटी हमारी एक ड्यूटी यह होनी चाहिए कि जो कानून है उसको हम अब्जर करें कि यह हमारी ड्यूटी है कि इसको वायरिस को कंटेंड करने के लिए डैडली या कमजूर तबके हैं उनके बारे में क्या हो रहा है इद बहुत मजदिक है इसमें नेचरली एक बहुत बड़ा कंसर्ण है कि जब इतना लॉंग डिरेशन का लॉगड़न आप रखते हैं तो बहुत सारे लोग आपकी पास ऐसे होते हैं कि जो दिन को मेगर सी इंकम उनकी हो लेबर हैं उनको और नगर दिस्टक में दिया गया था पिर कुछ जो शिकारा ओनर्स हैं या बाकी लोग उस किसम की वर्क फोर्स हैं उसको लेकर अगें आप हजार डेशार रुपे एक महिने का फुल टाइम उसको एसिस्टेंस नहीं मिल सकता है जो वो अपने रगुलर इ ले इंशाला बताएंगे तो हमरी कोशिश देगे कि हर एक आदमी तक हम पहुंचें और जो भी ये वर्किन क्लास है जो खासकर के अफ्रेक्ट जो वेजर डर इससे हुए हैं उन तक रीचोट करें अखरी सवाल डाक साब आप एक डाक्टर भी है और आप एक मुंद्जिम भी है अडिनिस्ट्रेटर भी है तो क्या लगता है आपको कश्मीर जमु कश्मीर ने यह भी तक बहुत सारे ऐसे वाबा देखे हैं अब की बार कितना मुक्तलिफ होगा है माजी से अधिये एक चीजें ऐसी होती है जिनका क्रिटिसिजम भी होता है लेकर उसकी पीछे बहुत बड़ी एक थौट प्रोसेस होती है जो आप हर अदमी के साथ उस लेवर पे शाल कम्यूनिकेट नहीं कर सकते हैं और पूरी दुनिया देखें आप इसके साथ जब लड़ रही है और हमने अ यहां के लोगों को जाता है यहां के अजडिकल जिम साथ है ऑफ हैं अनको जाता है एडमिस्ट्रेशन के जो लोग है हमारे जो इंजीनियर्स घुट चरिएट कर रहे हैं फील्ड फंक्शन्री थे हैं तो सब लो मोटे किया है और एक अच्छी सदा पर अच्छाए response system हुआ है क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा कि यह एक reality है जिसके साथ हमें जिनके गुजारनी है अब जब तक vaccine develop होती है या इसका कोई permanent treatment develop होता तो इसके लिए जरूरी है कि सब लोग alert रहें एक अच्छा हमारा communication लोग के साथ हो पब्लिक का response अच्छा हो properly हम एक दूसरे को understand करें और जहां भी कोई loopholes हो एक दूसरे को help करें एक अच्छी हमारी engagement रहे उसको loopholes को plug करने के लिए या जो कोई इस किसमें की खामिया है उनको improve करने के लिए जहां कहीं पब्लिक की तरफ से को relation हो रही है हम handling करें उनको को बताएं कि क्या करने के ज़रूरत है जहां इंतजामिया की या medical fraternity की कहीं पर कोई short hall है कुछ है वहां उनको बताएं जाएं तो positive और constructive involvement सबकी ज़रूरी ज़रूरत है इस stage पे शायद कहना बड़ा बुच्टर रहेगा लगर मुझे लगता अगर महीने दो महीने में मच्छे तरीके से एक अच्छी cooperation के साथ यहां पर चलेंगे और एक अच्छा response सिटम रहेगा definitely अच्छी तला से इसमें हमर्ज होंगे